Hello student, this is Sanjeev Jha, your online tutor, welcoming all of you on my YouTube channel. As you see that our topic is circle. और सर्कल से जुड़े हुए पहले जितने सारे टर्म्स थे जो परेशानियां देती हैं उसे मैंने एक्सप्लेन कर चुका हूं इसके पहले वाले वीडियो में। आज जो सर्कल करेंगे उसका एक्सरसाइजेस करेंगे। ओके, I hope आप पिछले वाला वीडियो देखे होंगे। आप अगर पिछले वाला वीडियो देख पाइएगा तभी इस वीडियो को आप समझ पाइएगा, वरना आप नहीं समझ पाइएगा। तो इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि you go in my playlist and find out the circle chapter that I have already told you or learn about that. Okay, now further as you see questions circle में कुछ इस तरह के आते हैं जैसे आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हो। Calculate the length of the chord, okay, which is at the distance of 12 centimeter from the center of a circle of radius 13 centimeter. तो इसमें तीन चीज़ दिया हुआ है। First one that is radius, okay, the length of radius. आप जानते हो रेडियस क्या होता है, रेडियस बता चुका हूँ मैं रेडियस क्या होता है। रेडियस होता है, मान लो अगर ये सर्कल है, सपोज this is circle और ये सेंटर है, तो सेंटर से सरकमफ्रेंस का जो डिफरेंस है, ये जो डिस्टेंस है, तो ये वाला आर होता है। यहाँ से लेके यहाँ तक जो डिस्टेंस है वो आर कहलाता है, राइट, पता होगा। तो इसका वैल्यू हमें पता है, चलिए लिख लेते हैं क्या क्या दिया हुआ है। सो स्टूडेंट सपोज ये हमारा एक गिवन सर्कल है, ओके, इसमें दिया क्या हुआ है पहले देख लेते हैं। पहला चीज़ है जो रेडियस है, ठीक है, रेडियस दिया हुआ है हमें। मान लीजिए इसका सेंटर ओ है और ये जो बना रहे हैं ये है हमारा radius, okay, that is the radius called, जिसका लेंथ हमें पता है कितना दिया हुआ है, 13 सेंटीमीटर, राइट, रेडियस दिया हुआ है 13 सेंटीमीटर। Now further दूसरा क्या दिया हुआ है, the length of the chord, length of the chord which is at the 12 centimeter from the center of circle of radius 30 centimeter. That is एक कॉर्ड है। कॉर्ड आप लोग जानते हैं कि मान लो कोई दो पॉइंट को मिलाते हैं, सर्कल के दो पॉइंट, जैसे सर्कल पे एक पॉइंट ए है और सर्कल पे पॉइंट बी है, इसको मिलाएंगे तो ये क्या कहलाएगा, कॉर्ड होगा। तो इसका लेंथ हमें निकालना है, ठीक है। चलिए ये दिया हुआ है, और क्या दिया हुआ है, बता रहा है कि distance at the 12 centimetre from the centre. अगर ये सेंटर ओ है और ये इसका जो डिस्टेंस है वो कितना है, 12 centimetre. बच्चों समझ में आया मैंने क्या बताया? ये दिया हुआ है, that is a circle. Okay, you have to calculate the length of this AB। Chord का लेंथ हमें पता करना है, जिसमें हमें radious दिया हुआ है और सेंटर से ये जो इसका ये कॉर्ड है इसका दूरी दिया हुआ है। ठीक है, चलो देखिए क्या क्या दिया हुआ है गिवन में। So student, as you see that given is radius, यानी radious हमें दिया हुआ है जो कि आर है, यहाँ पे OA, ठीक है, OA equal to 13 centimetre given, and the distance from center to the chord is OM, that is 12 centimeter, and you have to find length of the chord AB। Okay, चलिए, तो हमें एक चीज़ याद रखना है। आप अगर देखिए इस चीज़ को गौर से देखिए तो पता चलेगा कि ये जो आपको दिख रहा है ये जो है एक क्या है, राइट एंगल है, है ना। देखिए ये क्या है, एक राइट एंगल है जिसमें ये हाइपोटेनस है, ये परपेंडिकुलर है और ये बेस है, है ना। समझ में आ रहा है? तो बाय पाइथागोरस थ्योरम मैंने बताया था, क्या बताया था कि hypotenuse is equals to perpendicular, hypotenuse का square, sorry square of hypotenuse is equal to hypotenuse is equal to क्या बताया था, हाइपोटेनस का स्क्वायर, याद होगा आप लोगों को, हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल्स टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। समझ में आ रहा है आप लोगों को? चलिए मैं समझा दे रहा हूँ। सच्ची ये एक राइट एंगल है, ठीक है, राइट एंगल याद होगा आप लोगों को, राइट एंगल जिसमें एक एंगल कितना रहता है, 90 डिग्री का रहता है, ठीक है। ये क्या कहलाता है, ये होता है हमारा 90 डिग्री का ऑपोजिट जो कहलाता है ये होता है हाइपोटेनस, जिसे हम एच से बताते हैं। ये हमारा कहलाता है बेस और ये कहलाता है हमें परपेंडिकुलर, याद होगा आप लोगों को। तो इसका रिलेशन ये होता है कि Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem अगर ये ट्रायंगल है तो क्या होता है, इसका स्क्वायर जो होगा इन दोनों के स्क्वायर के सम के बराबर होगा। Let's see. Okay guys, तो ये बाय पाइथागोरस थ्योरम हमें क्या मिलेगा, ये वाला मिलेगा। समझ में आया कि हाइपोटेनस का स्क्वायर, ये जो है हाइपोटेनस का स्क्वायर पी और बी इन दोनों के स्क्वायर के सम के बराबर होता है, मैंने बताया था पाइथागोरस थ्योरम में। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ हम देखते हैं उसी चीज़ को यहाँ अप्लाई करते हैं, तो ये भी एक राइट एंगल है जिसमें हाइपोटेनस OA है, तो ओ हाइपोटेनस क्या है, OA है, परपेंडिकुलर OM है और AM क्या है, बेस है। चलिए लिख देते हैं।
Chord is 10 centimetre. Okay, that is our answer. Okay बच्चों, समझ में आया? होप आपको समझ में आया होगा। ठीक है, फिर भी अगर समझ में नहीं आया है तो आप फिर से एक बार वीडियो को देखिए, I definitely I sure कि आपको समझ में आ जाएगा। चलिए अब दूसरे तरह के सम्स में जाते हैं। सो स्टूडेंट, इस तरह के कुछ क्वेश्चंस आते हैं जिसमें क्या दिया रहता है, आप देखो, पढ़ते हैं। चलो, अ chord length, जिसमें chord length दिया हुआ है, यानी ये भी जो हम निकाले थे यहाँ पे दिया है। Chord length 48 centimetre is drawn in a circle. Circle एक है, सर्कल का कॉर्ड का लेंथ भी पता है और उसका radious भी पता है 25 सेंटीमीटर। तो समझ में आया क्या दिया हुआ है? एक chord length 48 centimetre is drawn in a circle of radius 25 centimetre. Calculate its distance from the centre to the circle. तो आपको कैलकुलेट करना है कि उस जो कॉर्ड का जो लेंथ ड्रॉन किया है वो chord length सेंटर से कितना दूरी में है। ठीक है, समझा रहा हूँ, समझ में आएगा। चलिए, मान लीजिए ये हमारे पास एक सर्कल है, गिवन सर्कल, सर्कल बन नहीं रहा है, आप लोग थोड़ा अच्छी तरह बनाइएगा। तो ये हमारा सर्कल है जिसका सेंटर ओ है, सेंटर ओ है, ठीक है, और एक कॉर्ड है। आप लोग जानते हैं कॉर्ड क्या होता है कि दो पॉइंट सर्कल के किसी भी दो पॉइंट को मिलाते हैं तो वो कॉर्ड होता है। तो ए भी हमारा कॉर्ड है और सेंटर ओ है, राइट। अब इसका radious भी दिया हुआ है, तो सॉरी इस कॉर्ड का लेंथ भी आपको पता है 48 सेंटीमीटर दिया हुआ है। देखिए chord length is 48 centimetre, तो हो गया। Drawn in a circle of radius 25 centimetre, तो radious क्या है इसका 25 सेंटीमीटर, मतलब ओ से यहाँ पे आप कहीं भी मिला सकिएगा तो इसका radious जो आएगा वो है, ये भी दे दिया 25 सेंटीमीटर। तो आपको पता क्या करना है, देखिए आगे, कैलकुलेट इट्स डिस्टेंस, आपको डिस्टेंस पता करना है, मतलब ये सेंटर से ये जो radious है इसका दूरी कितना है, मतलब सेंटर से radious कितना दूर में है। तो ये वाला अगर चीज़ हम पता कर लेंगे तो देखिए यही तो दूरी है, यही तो डिस्टेंस है, राइट। तो हमें ये डिस्टेंस पता करना है, that is the distance. समझ में आ रहा है बच्चों? तो देखिए ये भी एक राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट। आप अगर इसको देखिएगा तो ये भी क्या एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है। तो हम यहाँ भी पाइथागोरस थ्योरम से निकाल सकते हैं, लेकिन उसके पहले बच्चों हमें क्या करना पड़ेगा, चलिए देख लेते हैं, बता देता हूँ कि क्या करना पड़ेगा। उसके पहले हमें यहाँ पे इसका वैल्यू निकालना पड़ेगा, क्योंकि ये पूरा का लेंथ दिया हुआ है 48 सेंटीमीटर का है पूरे लेंथ का। तो हमें क्या पता करना होगा, ये पाइथागोरस थ्योरम के लिए हमें सिर्फ इतना ही पोर्शन चाहिए, यहाँ से लेके यहाँ तक, तभी तो ये ट्रायंगल बनेगा, राइट। तो ये पूरा कितना है, मान लीजिए ये पूरा कितना है 48, तो ये यहाँ पे अगर मिड पॉइंट है मतलब M है, तो ये परपेंडिकुलर वही वाला बात है कि एक कॉर्ड है ऊपर से परपेंडिकुलर ड्रॉ किया गया है, तो ये दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देता है, बताया था मैंने, बाइसेक्ट करता है, है ना। तो यहाँ भी वही चीज़ होगा। तो पहले हम इस पार्ट को निकालेंगे, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक का वैल्यू हम निकालेंगे, ठीक है। तो हमें इसका वैल्यू पता चल जाएगा, इसका वैल्यू पता चल जाएगा, फिर हम पाइथागोरस थ्योरम से ये वाला निकाल लेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो बच्चों जैसे आप देख रहे हो सोल्यूशन में क्या दिखेंगे, क्या दिया हुआ है, आर रेडियस जो कि OA है, इसमें यहाँ रेडियस क्या है, OA है 25 सेंटीमीटर, और AB जो कि लेंथ ऑफ कॉर्ड है AB 48 centimetre, ठीक है। इसके बाद जो करना होगा, देखिए यहाँ से असली सोल्यूशन होता है क्या, चूँकि OM perpendicular है AB पे, ठीक है, इसलिए M जो होगा ये मिड पॉइंट होगा, AB का मिड पॉइंट होगा, ठीक है। तो हम करते हैं, पता चलेगा। तो एज you see बच्चों, जैसे आप देख रहे हो क्या बताया मैंने कि OM, देखो लिखा हुआ है OM is perpendicular to AB, तो मैंने वही चीज़ लिखा है, OM ये परपेंडिकुलर का साइन है, इसे परपेंडिकुलर को हम ऐसे लिखते हैं। तो OM perpendicular to AB, OM perpendicular to AB, therefore M जो है मैंने यहाँ लिख दिया, लेकिन यहाँ होना चाहिए, जगह नहीं है इसलिए यहाँ लिखा। तो M is the mid point of AB, ठीक है। तो हम मिड पॉइंट है M, तो ये क्या होगा, तो हमें निकालना क्या है AM, therefore AM is equal to double half of the AB, AB का हाफ है ये, क्योंकि ये मिड पॉइंट है तो ये दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है, तो AM कितना होगा, AM half of AB होगा, राइट। समझ में आया। चलिए अब वैल्यू पुट करते हैं। तो हाफ AB का वैल्यू दिया हुआ था ना 48, देखिए AB का वैल्यू दिया 48 सेंटीमीटर। चलिए तो इसको कैंसिल करेंगे तो कितनी बार जाएगा, 24 टाइम, that is AB का वैल्यू, AM का वैल्यू आ गया 24। तो एज you see हमें अब फिर से राइट एंगल ट्रायंगल मिल गया, जिसमें हाइपोटेनस का वैल्यू पता चल गया हमें, पहले से दिया हुआ था जो कि रेडियस है यहाँ पे, और हमने AM का वैल्यू निकाला जो कि बेस था। अब हमें निकालना क्या है, परपेंडिकुलर का। चलिए बाय पाइथागोरस थ्योरम हम क्या निकालते हैं इसी चीज़ को। तो जैसा कि आप देख रहे हो now in right angle triangle OAM, ये O है, ठीक है, ये OAM, इसमें OA that is hypotenuse, that is, तो पहले लिख देता हूँ h square equals to p square is equal to b square, ये तो होता है फार्मूला बाय थ्योरम। Now तो h square हमारे लिए क्या है, यहाँ पे h square OA है, तो लिख देते हैं OA, और P square that is OM perpendicular, OM का स्क्वायर, और B that is base, ये 48 हमने निकाला अभी, AM 24, sorry, तो पहले लिखते हैं फिर वैल्यू पुट करते हैं, that is AM का square. Now putting the values what we get, चलिए देखते हैं। OA का वैल्यू कितना था, दिया हुआ है OA that is radius 25 centimetre, तो 25 square is equal to OM। देखिए OM क्या था, ये तो डिस्टेंस, यही तो निकालना है, दिख रहा है आप लोग, OM यही तो निकालना है हमें, यही क्वेश्चन मार्क है, डिस्टेंस कितना है, तो ये तो मालूम नहीं, यही पता करेंगे। चलिए लिख देते हैं। और AM हमने यहाँ निकाला है, AM देखिए AM 24, तो यहाँ पे 24 का स्क्वायर। Now आप ट्रांसपोर्ट मेथड करेंगे, OM इधर रहेगा, OM is equal to 25 square minus 24 square. दिख रहा होगा आप लोगों को I hope. चलिए मैं यहीं पे कर देता हूँ, is equal to, आप लोग ऐसा नहीं करिएगा, नहीं दिख रहा है शायद ना, चलिए तो आप वैल्यू पुट कर दिए। अब तो यहाँ पे 25 का क्या आएगा, 625 माइनस 24 का कितना आता है बताइए आप लोग, यस 576, तो माइनस करेंगे तो कितना मिलेगा हमें 49। तो OM square नहीं दिख रहा है, सॉरी, चलिए अब दिख रहा होगा आप लोगों को। Now OM square equal to 49, तो OM कितना आता है, स्क्वायर रूट तो निकालना आता है ना, OM is equal to क्या होगा 7, तो OM that is 7, यही तो हमें निकालना था, है ना, OM equal to 7 centimetre. देखिए क्या निकला OM, दिखाओ मैं फिगर दिखा रहा हूँ आपको, देखिए OM यही तो निकालना था, OM ये डिस्टेंस पता चल गया हमको कितना दूरी में है, 7 सेंटीमीटर में। ठीक है, समझ में आया आप लोगों को। तो चलिए लिखते हैं आंसर, फाइनली आंसर क्या लिखेंगे, that is क्या क्वेश्चन पूछा था उसी को लिख देंगे। तो distance from the centre, the therefore the distance from the center of the chord, distance from the center of the chord is 7 centimeter. That is our answer. Okay बच्चों, I hope you understand, आप बहुत अच्छी तरह समझे होंगे। आप इस तरह इस चीज़ को फॉलो करो, आप डेफिनेटली जो रिमेनिंग सम्स हैं वो आप डेफिनेटली रिमेनिंग सम्स को कर पाएंगे। बस बेसिक पे आप टिके रहिए, बेसिक को देखिए और आप कर पाएंगे। Okay, so if you do have any queries you can ask me or inbox me, I will definitely help you. Okay, thank you for the watching.